एग्जाम रिलेटेड बातें करने के लिए Telegram पर आ जाइए, स्टूडेंट की आवाज़ उठाने के लिए Twitter पर आ जाइए, GK tricks and exam notice update के लिए Facebook और Instagram पर आ जाइए, बुक्स एंड पीडीएफ के लिए वेबसाइट पर लॉग इन कर लीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए।
स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपकी अपनी Times Of Knowledge फैमिली में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं न्यूटन के लॉ ऑफ मोशन, जो तीन मोशन के लॉ हैं न्यूटन के, वो हम यहाँ पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हमने देखा था इंपल्स देखा था, हमने इनर्शिया देखा था, हमने मोमेंटम के बारे में देखा था। वो सभी चीज़ें यहाँ पर आप पढ़ने वाले हैं और वो जो चीज़ें मैंने पिछले वीडियो में समझाई थी वो सब यहाँ पर अप्लाई होने वाली है, क्योंकि ये ये सारा चीज़ें जो न्यूटन ने अपने लॉ ऑफ मोशन में बताई थी वो सभी उन तीन चीज़ों से रिलेटेड है, तीनों लॉज में। तो हम ये पढ़ेंगे। अब अब डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की वो दे दी है लिंक, आपको वहाँ जाके आप साइंस के बाकी शॉर्ट वीडियोस देख लीजिएगा। देखिए वैसे आप साइंस काफ़ी टाइम से बचपन से पढ़े हुए हैं और काफ़ी टाइम हो गया आपने पढ़ा नहीं होगा, या फिर जिन्होंने पढ़ा है उनके लिए तो अच्छी बात है, बट कई लोग हैं जो सीधे एग्जाम में देने के सोचते हैं कि या फिर हमने जैसे कि बचपन में पढ़ा था हमें, हम तो दे देंगे साइंस, कोई दिक्कत नहीं है। तो उन्हीं के लिए ये रिविजन वीडियो सेशंस हैं, आप यहाँ से रिवाइज भी कर लेंगे, आपको नहीं आता तो आप समझ भी लेंगे और आपको सब कुछ रिन्यू हो जाएगा वो चीज़, आपका कंसेप्ट, ताकि आप एग्जाम में कुछ भी गलती ना करें ज़रा से भी कंफ्यूजन को लेकर, क्योंकि ज़रा से कंफ्यूजन आपके सीधे एक या दो मार्क्स जितने भी मार्क्स का क्वेश्चन होगा वो आपके कर देता है। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स है, आप चेकआउट कर लीजिए। तो Newton first law of motion जो है वो सबसे पहले बता दूं आपको चीज़ें जो है हमने पिछले वीडियो में देखी थी कि न्यूटन फर्स्ट लॉ जो है वो लॉ ऑफ इनर्शिया है, जिसे हमें लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। तो लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं इसे Newton first law of motion को, और गैलीलियो लॉ भी कहते हैं, लॉ ऑफ गैलीलियो, क्योंकि गैलीलियो ने इस पर ऑब्जर्वेशन किया था। तो ये तीनों नाम कुछ भी हो आ सकता है। तो न्यूटन फर्स्ट लॉ ऑफ जो है, अगर लॉ ऑफ इनर्शिया कह रहे हैं मतलब इनर्शिया पे बेस्ड होगा। तो सीधी सी डेफिनेशन इनर्शिया वाली ही है। Every body retains its state of rest और मोशन और state of motion along a straight line until an external forces is applied on it. यानी हमने जो देखा था पिछले वीडियो में कि हमारा जो इनर्शिया था वो क्या था, कुछ भी एक ऑब्जेक्ट है वो अपने स्टेट में, चाहे वो मूविंग हो मतलब यूनिफॉर्म स्पीड में जा रहा हो या फिर यहीं पर रखा हुआ हो, इसी जगह पर वो तब तक अपने आप को रेस्ट पे रखेगा जब तक एक्सटर्नल फोर्स इस पर अप्लाइड नहीं करोगे। तो इसकी एक इनर्शिया, इस, इसकी इनर्शिया इसको रोक के रख रही है कि यहीं पर रुक जा, तो कहीं नहीं जाएगा जब तक तेरे पे अलग से कहीं दबाव नहीं आएगा। जैसे हमने यहाँ पे फोर्स दिया ये आगे जाने लगा तो मतलब इसका इनर्शिया टूट गया। जब तक इनर्शिया था वो अपने आप को रोक, इस ऑब्जेक्ट को रोक के रख रही थी वो इनर्शिया इस ऑब्जेक्ट की कि आप यहीं पे रहिए। ऐसे ही अगर कुछ आपके जो हमने पिछले एग्जांपल में देखा था कि एक ट्रॉली थी जिसमें बॉल रखी हुई थी, हमने पहले ये स्लोपिंग पाथ पे जा रही थी, जैसे ही हमने यहाँ पे एक ऑब्स्ट्रक्शन लगाया, जब ये यहाँ के टकराई तो बॉल जो थी यहाँ से उछल के बाहर चले गई। वो इसीलिए गई क्योंकि अब वहाँ पे उसका ऑब्स्ट्रक्शन आ गया था, एक्सटर्नल फोर्स आ गया था, अदरवाइज ये यूनिफॉर्म मोशन स्पीड में जा रही थी, पर ऑब्स्ट्रक्शन आया तो वो बॉल वहां से उछल के आगे चले गई। तो बेसिक सा कंसेप्ट है, आगे एग्जाम्पल देख लेते हैं तो आप और अच्छे से क्लियरली समझ जाओगे। तो चलिए हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं अब आगे।
अब यहाँ पर आपके सामने एग्जाम्पल्स है, देखिए। अब ये पहला जो है, a person standing in a bus falls backward and forward. अब पर्सन जब बस एकदम से स्टॉप होती है तो आपने देखा होगा जैसे स्टॉप होती है आप आगे की तरफ फॉरवर्डली मूव कर जाते हैं, ठीक है। आप मोबाइल चला रहे थे बस के अंदर, बस एकदम से सडनली ब्रेक लगा और आप आगे की तरफ मूव हो गए, पर जब तक आप खड़े थे यूनिफॉर्म स्पीड में बस जा रही थी, ब्रेक नहीं लगा था, तब तक आपकी बॉडी की इनर्शिया आपको इसी जगह पर रोके रख रही थी। जैसे ही ब्रेक लगा, सडन ब्रेक, आपके बॉडी पर एक एक्सटर्नल जर्क आया, फोर्स आया, वो दबाव के कारण आप वहां से आपके इनर्शिया को तोड़ के वो आप वहां से एकदम आगे की तरफ फॉरवर्ड फ्लो आप फॉल हो गए। ऐसे अगर बस की स्पीड बढ़ाते, एकदम से स्पीड बढ़ा देते हैं, पहले तो हमने ब्रेक लगाया था, अब एकदम से स्पीड बढ़ा दी तो आप बैकवर्ड जाते हैं एकदम से, आपने फील किया होगा, तो वो भी इसी चीज पे आधारित है। दूसरा जो है, when we shake a tree vigorously, या फिर हम फ्रूट और लीफ जो फॉल डाउन हो जाती है, हम किसी भी पेड़ को अगर जोर से हिलाएंगे जब तक वो लटके हुए यहाँ पे आम है वो गिर गिरेंगे नहीं जब जब क्योंकि वो अपने इनर्शिया में है, उनको रोक के रख रहा हो जाएगा। जैसे हमने पेड़ को हिलाया, इन पे एक्सटर्नल फोर्स आया तो यहाँ से टूट के वो गिर गए। तो यही चीज एग्जांपल है। तो when we suddenly rapidly pull the table cloth, अब ये टेबल क्लॉथ वाला भी सीन होगा, अगर एक डिश रखी है टेबल पे और आपने सडनली मूव कर दिया तो वो डिश का इनर्शिया इतना नहीं था वो सडन मूव में कि वो वो इनर्शिया इतना वहां पे वो जो प्लेट थी वो रेस्ट पर थी वहां पर, तो उसका इनर्शिया से उसको वहीं पर रखा, वो प्लेट टेबल क्लॉथ के साथ नहीं चलेगी। बट कभी कभार ऐसा होता है कि आपने टेबल क्लॉथ से आपने इतना उसके इनर्शिया को तोड़ दिया, उस इनर्शिया से ज्यादा आपने अगर एक्सटर्नल फोर्स दे दिया तो आपका वो टेबल क्लॉथ के साथ साथ वो प्लेट भी मूव हो जाएंगी। तो ये चीजें हैं। तो चलिए हम आगे नेक्स्ट लॉ देखते हैं। अभी इस लॉ के एग्जांपल्स इतने काफी हैं। तो यहां पर देखिए सेकंड लॉ हमें क्या कहता है। सेकंड लॉ जो कहता है वो हमारी बात ही किस चीज की करता है, पहले हम वो देख लेते हैं। तो सेकंड लॉ जो बात करता है वो rate of change of momentum की बात करता है। और rate of change of momentum हमने किस में देखा था, मोमेंटम का रेट ऑफ चेंज जो आ रहा था वो किस में आ रहा था, हमारे इंपल्स में। हमारे इंपल्स की डेफिनेशन है ये। तो इंपल्स, इंपल्स की यहाँ पर बात हो रही है। तो यहाँ पर क्या, क्या कहा गया है, अगर हम स्टेटमेंट देखें तो the rate of change of momentum of an object is proportional to the applied unbalanced force in the direction of the force. तो rate of change of momentum जो है वो किसके प्रोपोर्शनल है, अप्लाइड अनबैलेंस्ड फोर्स के प्रोपोर्शनल है। तो ये चीज यहाँ पर बोली, और जिस डायरेक्शन में, जो भी डायरेक्शन में हम फोर्स लगा रहे हैं उसी डायरेक्शन में। तो यहाँ पर फोर्स जो है वो rate of change of momentum के प्रोपोर्शनल है। मोमेंटम क्या होता है हमारा, पी होता है, हमें पता है। तो rate of change of momentum हमारे टाइम के रिस्पेक्ट में तो DP by T T D T, जो rate of change of momentum है वो टाइम के रिस्पेक्ट में हुआ, इसलिए हमने नीचे डी टी लगाया। तो अब देखिए डी टी नीचे है तो आपका जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल वाली बात आ गई है यहाँ पर। और आगे हम इसके एग्जाम्पल के थ्रू इसको बहुत अच्छे से समझते हैं कि Newton, Newton second law of motion हमें क्या कहता है आखिर। तो मोमेंटम भी हम पहले से ही बता चुका हूँ, इंपल्स भी पहले से बता चुका हूँ, अभी इसमें हम वो चीज़ें डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम एग्जाम्पल देखेंगे सीधे।
तो यहाँ पर आपके सामने एग्जाम्पल्स है कुछ, और यहाँ पर एग्जांपल देखिए, सबसे पहले जो है वो table tennis and cricket ball hurts differently की बात की गई है। तो ये क्यों डिफरेंटली हर्ट करती है? अगर टेनिस बॉल आपके हाथ पे कहीं लग जाती है तो आपको कम हर्ट होगा, जबकि क्रिकेट बॉल ज़्यादा हर्ट करेगी। बात यह है कि टेबल टेनिस में आपकी जो बॉल है वो वहाँ पर स्पीड जो होती है उनकी कम होगी, ठीक है। ऑब्वियसली अगर स्पीड कम होगी तो उसके आपको हर्ट कम करेगी, और अगर वहीं क्रिकेट बॉल जो आती है वो स्पीड से आती है, स्पीड इसमें हाई होती है उसकी, इसलिए वो ज़्यादा हर्ट करती है। तो वो क्यों करती है आखिरकार? तो सीधा सा फंडा है, हमने देखा जैसे कि फोर्स जो था प्रोपोर्शनल ऑफ पी था, है ना, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल ऑफ टी था। अब हमने सीधा सा फंडा देखा है कि अगर यहाँ पर जो फोर्स है, हमारा फोर्स ज़्यादा क्यों आया हमारे हैंड पर, जब क्योंकि बॉल की पी क्या होता है, P is equal to M V, velocity अगर ज़्यादा है तो वेलोसिटी ज़्यादा ऑब्वियसली होगी, एक्सेलरेशन स्पीड सब ज़्यादा है। अगर बॉल फास्ट मूविंग बॉल आ रही है, आप स्टेडियम में आप अगर देख रहे हैं, ठीक है, दर्शक हो और आपको लगती है तो इसलिए लगती है स्पीड ज़्यादा है, इसलिए तो फोर्स भी ज़्यादा आपको लगेगा। वहीं अगर टेबल टेनिस है तो वहीं आपको ज़्यादा जोर से नहीं लगेगी क्योंकि उसकी स्पीड कम रहेगी अगर आप टेबल टेनिस के टेबल के आसपास खड़े हैं। तो ये लॉजिक था यहाँ पर। अब दूसरा, athlete falls on a sand bed after a long jump. अब आपको ये जो एथलीट है जो लॉन्ग जंप कर रहे हैं, ये सैंड बेड पर क्यों गिराया जाता है, मतलब फॉल कराया जाता है इन्हें? यहाँ पर फर्शियां डायरेक्ट या पत्थर क्यों नहीं रखे, रख देते तो हाथ पर टूट जाते। वो सैंड इसलिए रखी क्योंकि ये टाइम इंक्रीज कर देगा इंपैक्ट होने में आपकी बॉडी और ये जो सैंड है, जैसे ही आप इसके कांटेक्ट में आएंगे तो यहाँ पर जो सैंड है वो उसको टाइम को बढ़ा देगी, और टाइम बढ़ा देगी तो आपके पैरों पर या फिर आपके बॉडी पर उसका इंपैक्ट इंपल्स कम लगेगा, इंपैक्ट कम लगेगा। यहाँ हम बात ही इंपल्स की कर रहे हैं तो यहाँ पर इंपल्स जो है वो आपके पैरों हाथ पे कम आएगा और आपको लगेगी नहीं, हर्ट नहीं होगा। इसलिए हमें सैंड बेड बिछाया जाता है ताकि आपके पैरों पे या फिर बॉडी पे हर्ट ना हो, क्योंकि आप उसके लिए टाइम इंक्रीज कर देंगे। जैसे ही आपका पैर यहाँ आएगा वो सैंड जो एकदम से आपके पैरों पर वो इंपल्स नहीं बनाएगी, थोड़ा सा टाइम लगेगा उसे बनने में, क्योंकि यहाँ पे डिस्प्लेस्ड सैंड है। वहीं अगर एक डेंस पत्थर या फिर टाइल से या फिर कुछ भी हम स्टोन रखते हैं या फिर कहीं पे भी नॉर्मल ग्राउंड पर अगर वो आते तो आपको जर्क महसूस या इंपल्स महसूस होता। तो ये इसका फंडा होता है। और एक ये जो लास्ट एग्जांपल है वो cricket player moves his hand backward. जब आप कैच करते हैं, क्रिकेट खेलते हैं ग्राउंड में, तो आप हैंड को पीछे की तरफ ले जाते हैं, वो इसीलिए कि आपके हैंड्स पे हर्ट ना हो, वो उसके पीछे भी लॉजिक है, साइंस है, क्योंकि आप टाइम इंक्रीज कर रहे हैं। आपने कैच यहाँ से पकड़ा, आप इसको मूव करके पीछे तक हैंड इसलिए ले गए, आपने वो इंपैक्ट लाने के लिए टाइम दिया, एकदम से वो हाथ में बॉल वहीं रोक लेते ना तो आपके हाथों में लग सकती थी। तो वो क्या हुआ कि आपने जैसी बॉल आई आपके हाथ में कैच में, आप पीछे तक ले गए, वो उस चीज को इंपैक्ट आने में आपने उसको टाइम इंक्रीज बढ़ा दिया। जैसे टाइम ही बढ़ा आपका फोर्स जो था वो कम आया आपके हाथों पे, इंपल्स आपके हाथों पर कम आया। तो सीधी सी वही ये फंडा है, तो इसलिए आप उसको बैकवर्ड मूव कर लेते हैं, क्योंकि टाइम हमें बढ़ाना है इंपल्स कम लाने के लिए। और अगर वहीं सडन हो जाती चीजें तो आपको जर्क और इंपल्स महसूस हो जाता। तो ये लॉजिक था इसके पीछे। चलिए हम आगे और दूसरा थर्ड लॉ ऑफ मोशन देख लेते हैं कि आखिरकार थर्ड लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है। थर्ड लॉ ऑफ मोशन आपके सामने दिखाता हूं आपको, और ये लॉ ऑफ मोशन कहता है कि, वेट अ सेकेंड, तो आपके सामने Newton third law of motion है आपके सामने, और यहाँ पर देखिए अब थर्ड लॉ ऑफ मोशन आखिरकार क्या कहता है हमें। तो थर्ड लॉ ऑफ मोशन कहता है कि आपका जो एवरी एक्शन है वो इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन देगा। ये आप बहुत अच्छे से थर्ड लॉ ऑफ मोशन के बारे में तो जानते ही होंगे, जो आप करेंगे कर्मा वाली बात है, जो आप करेंगे वही भुगतेंगे वाला सीन है। तो आप यहाँ देखिए कि आप if an object gives force to another object then the object which receive the force will give force as a big as it receive from the first object in the opposite direction में। जैसा ही आप ऑब्जेक्ट को फोर्स दे रहे हो वही ऑब्जेक्ट आपको फोर्स देगा अपोजिट डायरेक्शन में उतनी ही वैल्यू का। ये चीज कहता है। हमें फोर्स पता है, force is equal to mass into acceleration. अगर एक्सेलरेशन की बात करें तो एफ अपॉन एम आ गया, यानी कि आपका एफ से प्रोपोर्शनल है और एम से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, एम नीचे आ गया है, तो यहाँ पर ये वाला चीज है। तो अब हम इसके सीधे सीधे एग्जांपल के थ्रू समझते हैं आखिरकार every action is equal and opposite reaction का क्या फंडा है। तो चलिए हम आगे देखते हैं। तो ये आपके सामने सारे एग्जांपल्स हैं। अब देखिए when a person walks on a ground, अब अगर आप किसी ग्राउंड पर चल रहे हैं तो आप ग्राउंड पर आगे की तरफ क्यों चल रहे हैं? जब आप ग्राउंड पर जैसे ही पीछे की तरफ बैकवर्ड एक फोर्स लगा रहे हैं और वो ग्राउंड आपको आगे की तरफ फॉरवर्ड मूव करा रहा है, इसी कारण से आप वो चीज़ आप आगे चल पा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए फ्रिक्शन का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, अदरवाइज आप स्लाइड और रोल करते रह जाते हैं, आप चल नहीं पाते। तो यहाँ पर देखिए Newton first law of motion यहाँ पर भी एप्लीकेबल है, क्योंकि आप फोर्स जब ग्राउंड को बैकवर्ड लगाते हैं आपके पैर से तो, तो आप आगे की तरफ चलते जाते हैं। तो यही चीज़ है। स्विमर जो बात है, स्विमिंग में भी यही चीज़ है, आप आगे की तरफ फोर्स लगा रहे हैं, रिएक्शन फोर्स, और एक्शन फोर्स लग रहा है पीछे की तरफ। आपने एक्शन फोर्स दिया पीछे और रिएक्शन के तौर पे आप लोग आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। तो स्विमिंग में भी यही सीन होता है। अदर एग्जाम्पल है रिकॉइल ऑफ गन, जो कि हमने law of conservation of momentum में कहा था, क्योंकि थर्ड लॉ जो है, थर्ड लॉ में किस चीज़ के बारे में बात की गई है, law of conservation of momentum की बात की है, जो कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया। तो थर्ड लॉ में देखिए यहाँ पर गन का रिकॉइल की बात है कि जब बुलेट फायर होती है यहाँ से जो आगे की तरफ जाती है और रिकॉइल होकर गन पीछे की तरफ मूव होती है, सेम मोमेंटम से बस माइनस और प्लस का फर्क है, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन का फर्क है और कुछ नहीं। वहीं अगर हमने देखा था मैन ऑन अ बोट, जब वो शोर पे यहाँ पर जाता है तो वो जैसे ही आगे जाता है यहाँ से पैर रख के, तो वो बोट आगे की तरफ उस पर इधर की तरफ रिएक्शन दे देगा और वो बोट आगे की तरफ इस तरफ मूव हो जाएगा और पर्सन जो है वो इस तरफ आ जाएगा। रॉकेट प्रोपल्शन की बात भी यही है, यहाँ पर जो गैसेस होती है, जर्न होती है, बर्न होती है, जो वो फ्यूल बहुत हल्की होती है गैसेस, पर फिर भी रॉकेट को ऊपर की तरफ इंपार्ट क्यों करती है, वो इसलिए करती है क्योंकि वो उनकी एस्केपिंग वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है, वो उनकी बहुत ज़्यादा वेलोसिटी से गैसेस यहाँ से बाहर होती हैं जब जलती हैं, तो उसी कारण से रॉकेट आगे की तरफ मूव होता है। तो every action is equal and opposite reaction का सीन यहाँ पर भी, एयर बलून का भी सेम वही सीन है, एयर जो अंदर है वो पीछे की तरफ आपका एक्शन लग रहा है एयर के थ्रू और रिएक्शन के तौर पे आपका बलून आगे की तरफ मूव हो रहा है। तो यही फंडे हैं, यही एग्जाम्पल हैं। कुछ एग्जाम्पल एग्जाम में पूछ लेते हैं कि एग्जाम्पल है कौन सा लॉ बेस्ड होगा, या फिर इस लॉ पे बेस्ड पे कौन सा एग्जांपल सूटेबल है, ये कंडीशन पूछ ली जाती है, या फिर अदर नेम पूछ लेते हैं इन लॉज के बारे में कि अदर नेम क्या है, या फिर पूछ लेंगे rate of change of momentum के रिस्पेक्ट में कौन सा लॉ है, या फिर कौन सा लॉ, ये लॉ है न्यूटन सेकंड लॉ किसके रिस्पेक्ट में है, तो rate of change of momentum के रिस्पेक्ट में। ऐसे गैलीलियो लॉ किसे कहते हैं, लेवल अपना जो न्यूटन फर्स्ट लॉ को कहते हैं, और आपका लॉ ऑफ इनर्शिया किसे कहते हैं, वो भी फर्स्ट लॉ को कहते हैं। Law of conservation of momentum किस पे आएगा, न्यूटन सेकंड लॉ पे आएगा, और आपके law of conservation of momentum Newton के थर्ड लॉ पे आएगा, और आपका इंपल्स वाला जो आएगा rate of change of momentum वाला, वो आएगा आपका किस चीज पर, वो आएगा न्यूटन सेकंड लॉ पे, जिसमें इंपल्स कहते हैं, जिसमें हम इंपल्स। तो यही चीजें इस तरह से घुमाई जाती है। तो I hope आपको ये चीजें समझ में आई होगी, क्लियर हुई होगी, और आपका जितना भी रिवीजन हो गया होगा। आगे हम नेक्स्ट टॉपिक और देखेंगे, चाहे वो फिजिक्स से हो चाहे केमिस्ट्री या बायो भी। अब आगे हम बायो की भी चीजें देखते जाएंगे। अभी फिजिक्स केमिस्ट्री दो चीजें आपकी छोटे छोटे वीडियोस के थ्रू चल रही है। और आने वाले टाइम में जैसे कि कुछ लोगों ने सजेस्ट किया था कि आप हिस्ट्री और जी, जीके मतलब जीके जीएस को छोड़ के जीके सेक्शन को भी कवर करें, तो हम छोटी छोटी चीजें जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो वो चीजें कवर करेंगे। ओवरऑल फुल फुल लेक्चर्स नहीं होंगे, छोटे छोटे लेक्चर्स जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, जहाँ से आपको कुछ ना कुछ गेन हो जाए, आपको मार्क्स गेन भी हो जाए, अल्टीमेटली हम वही चाहते हैं। तो वो चीज़ें हम यहाँ कवर करेंगे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में पूछी जाती है। देखिए कई चीज़ें पढ़नी, यूपीएससी अगर की बात होती है तो यूपीएससी यहाँ पर हम यूपीएससी के अकॉर्डिंगली करा नहीं रहे, तो नहीं तो उसके लिए तो कितना पढ़ना पड़ता है जानते हैं, तो उतना पढ़ने का भी कोई सेंस नहीं है। जो चीज़ आती है इंपॉर्टेंट है, हमें वो वो ज़्यादा कवर करना पे ज़्यादा प्रायोरिटी और प्रेफरेंस देना चाहिए, ताकि हम इफेक्टिवली और स्ट्रेटेजी वाइज कोई सी भी एग्जाम करें। एसएससी के लिए जो जो टॉपिक्स हैं ये टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होते हैं, अदरवाइज दूसरी एग्जाम के लिए आपको बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है। तो एग्जाम एग्जाम का डिफरेंट डिफरेंट फंडा है, तो आपको उन चीज़ों का ध्यान रख के स्ट्रेटेजी और प्लानिंग करनी होगी। अदरवाइज अगर आप कुछ तो भी पढ़ेंगे किसी भी मतलब का नहीं रहेगा, चाहे कितनी भी मेहनत कर लें। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। चलिए इस वीडियो को एंड अप करता हूँ। ऐसे ही आप तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए, घर में रहिए और अच्छे से हेल्थ का ध्यान रखिए, अच्छा खाना खाएं, अच्छा पानी पिए और ऐसे ही सेहत का ध्यान रखिए और आगे इसके लिए तैयारी करते रहें, चाहे कोई सी भी एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हो। एंड कुछ गाइडेंस हो तो ज़रूर पूछिएगा, हम लोग आपकी हेल्प के लिए हमेशा मौजूद है। कमेंट कीजिए, सजेशन दीजिए एंड सपोर्ट बना के रखिए। फैमिली जो बनाई है हमने उसको सपोर्ट दीजिए सबको एक दूसरे को। बाकी लिंक दिए, Telegram पर आइए, Twitter पे तो हम लोग आते हैं जब भी हमको कुछ आवाज़ उठानी होती सबकी तो एक साथ उठाते हैं अपन लोग, और पहले भी उठाइए। और बाकी जगह भी हम अगर चाहते हैं चालू करना, जैसे कि Facebook Instagram आपको काफ़ी लोग चलाते हैं, वहाँ पर हम जीके ट्रिक्स के शॉर्ट शॉर्ट फोटोज़ या पिक्स के थ्रू हम वो चीज़ डिलीवर करें आप लोगों को, ये चाहते हैं तो वहाँ पर आप पहले आइए, पता चलेगा हाँ सपोर्ट बन रहा है तो हम वहाँ पर भी स्टार्ट कर देते हैं। और Telegram तो है ही, वहाँ सभी लोग अच्छे से डिस्कस करते हैं बिना किसी लड़ाई के, मेन बात यह है। एंड वहाँ पर आप आइए, वहाँ पर अच्छे से एक दूसरे से डिस्कस कीजिए, क्वेश्चन शेयर कीजिए और एक दूसरे को हेल्प कीजिए, सॉल्यूशन दीजिए, अच्छी कम्युनिटी बनाइए वहाँ पर। एंड उसके अलावा कुछ रिलेटेड एक बातें करनी है तो Telegram पर मैसेज कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी जगह पर आपकी अपनी फैमिली में। जब तक के लिए विदा लेता हूँ आप सभी लोगों से। जय हिंद, वंदे मातरम।